दोस्तों, हमने कई बार ऐसी स्टोरीज तो सुनी हैं जब कोई इंसान बहुतर जिंदिकी की तलाश में नौर्थ कोरिया से भाग कर साउध कोरिया या फिर अमेरिका भागा आया था प्रकेन ऐसी कहानी भी है पूरे से पहले अगर आप इस चैनल पर नहीं है या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना आप बेल आइकाउन दोबना ना पूलें यहाँ जिस सूल्टर के बारे हम बात कर रहे हैं उसके नाम है जेम्स ट्रेस्टॉक जेम्स की जिन्दगी अमेरिका में बहुत अच्छी नहीं थी उसके बाता पिता का डिवास हो गया था फिर पहले उसे अपनी माँ को छोड़ कर अपने पिता के साथ रहना पड़ा और उसक की तरह सर्वाइब करने के बाद जेम्स ने 17 साल के उम्र में अमेरिका नाम ही जॉइन की थी यहाँ पर कुछ वक्त तक उसका करियर अच्छा चला बाद में उसने शादी भी की लेकिन आर्मी के काम से हमेशा बाहर रहने की वजए से उसके शादी चल्दी तूट गई जेम्स इस वक्त साउथ कोरिया और नौथ कोरिया के बीच में डी मिलिटराइस जोन में स्टेशन था और उसने शराब पीना शुरू कर दिया यह बाद 1962 की है जब उसने फाइनली नौथ कोरिया जाने का सोचा इस गटना यह दो विवरन है दोस्तों पहला विवरन तो यह कहता है कि जेम्स को उसके सीनिया ने एक रात को बाहर जाने से रोक दिया था और इसके बाद जब वो चोरी छिपे बाहर चला गया तो उसके सीनिया ने अगले दन उससी यह कहा कि ऐसा करने के लिए उसका कोर्ट मार्शल कर दिया जाएगा दूसरा विबरन ये है कि उसके सीनिया ने उसे बहुत ज़ादा हुमिलेट किया था जिससे तंग आकर जेम्स ने रिसाइट किया कि वह खुदकुशी कर लेगा और इसी रादे से वो नॉर्ट कोरिया की तरफ बढ़ा था उसने सबी सवालों का जवाब बहुत ही आराम से दिया इसके बाद अगली सुबा जेम्स को इंग्लिश में गावास सुनाई थी यह आवास लेरी एलिन एप्शायर की थी लेरी की स्टोरी भी जेम्स की जैसी थी और जब उसे आर्मी ने वीड पीतर पकड़ा था तब उसने भी नौथ कोरिया का बॉर्डर क्रोस करते हुए पकड़ा था लेकिन लेरी और जेम्स भी अकेले अमेरिकन्स नहीं थे जहां पर एक जैरी वेन पैरिश भी था जो कुछ महीने बाद 1963 में नौथ कोरिया आया 1965 में चार्ल्स रॉबर्ट जैंकिन्स नाम का एक और आर्मी आफिसर नौथ कोरिया आया नौथ कोरिया ने एनाउंस किया था कि जो भी अमेरिकन सोलजर अपने साथ इन्फरमेशन या वेपन लेकर आएगा उसे नौथ कोरिया में रिवार्ड किया जाएगा जैंकिन्स अपने साथ एक M14 राइफल भी लाया था और एक बड़े इसे क्राउड ने उसका स्वागत किया था यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि उस टाइम का नौथ कोरिया से काफी डिफरेंट था दोस्तों वाँ अब भी किम फैमिली की ताना शाही थी लेकिन वो साथ कोरिया के मुखाबले ज्यादा एकॉनोमिकल प्रोग्रेस कर रहे थे इन चार अमेरिकन्स का इस्तिमाल नौथ कोरिया सरकार ने अपने प्रोपेगेंड़ा के लिए किया ये लोग वाँ के लोगों को अमेरिका में ब्लैक स्क्लेवरी के बारे में लोगों को बताने लगे जिससे आम लोगों में अमेरिका के खलाफ नफरत पैदा हो ये चारो एकी कंपाउंड में रह रही थे उन्हें हर तरह की सुख सुविदा वाँपती जा रही थी लेकिन कुछ समय बाद उन्हें लगा कि शायद इनों नॉर्थ कॉरियां आपके गलती कर दी है क्योंकि पूरे देश में सिर्फ वही चार वाइट लोग थे और वो किसी भी नॉर्थ कॉरियन महिला से शादी भी नहीं कर सकती थे इसलियन चारोंने उन्हें वहाँ पर सोवियत ऊन्हें की अमबसी पर असाइलम के लिए अपलाई किया सोवीट युन्यन ने लएने समना कर दिया और नॉर्थ कोरियन गवर्मेंट को उसकी जानकारी देती लेकिन नॉर्थ कोरियन गवर्मेंट ने लोग पनिश नहीं किया वलकि एक आगी यह उनकी गलती है कि उन्हें घर जैसा फिल निगकर बाया इसलिए आप वो उन्हें Korean भाषा सिखाएंगे ताकि वो आम लोगे साथ खुल मिल सकें सब इन्हें Korean भाषा सीखी और फिर उन्हें खुले आम गुमने दिया जाने लगा 1912 तर तक चारों को नौथ Korean citizenship भी दे दी गई किम सेकेंड संग के बेटे किम जॉंग टू अभी तक डिक्टेटर नहीं बने थे और उनका एक शॉक फिल्म मेकिंग भी था इसलिए उन्होंने फिल्म्स बनाने का सोचा ये फिल्म्स एक तरह से नौथ Korean प्रोपेगेंडा ही था लेकिन उनमें अमेरिका को विलन दिखाना था जिस वज़य से उन्हें American faces की जरूओत थी इन चारों लोगों को अब फिल्म्स में रोल मिलने लगे 1978 में Unsung Heroes के नाम से उन्होंने एक 20 एपिसोड का शोव शूट किया जिसमें James को Arthur नाम के कैरेक्टर का रोल मिला इस रोल ने James को वहाँ पर इतना ज़्यादा पॉपुलर बना दिया गिए और रात रात एक स्टार बन गया जहां भी जाता लोग उसे गेड लेते थे इसके बाद 1980 के दशक में वो प्योंग्यां की इनिवसिटी में इंग्लिश भी पढ़ाने लगा जो कि वहाँ के लोगों के लिए भी काफी जरूरी था एक दिन जब James एक रेस्टरों में था तो उसे वहाँ पर एक यूरोपियन महिला दिखी जिसके नाम था जेमस और दोइना के बीच में बाते शुरू ही कुछ समय बाद इनकी शादी बे होई बाद में मैं पता चला कि दोइना को नौर्थ कोरिया ने किड्नैप करवाय था और शायद इसी लिए उस रेस्टरों में प्लांट किया गया था ताकि जेमस इसे मिल पाए लेरी को भी एक नौर्थ कोरिया में एक थाई औरत मिल गई जिसका राम अनोचा पंजोई था और वो बैंककॉक में एक मसाज़ पालर में काम किया कर दे थी उसे भी वहाँ से किड़नाप किया गया था लेरी की मौत 40 साल की उमर में हार्ट अटैक से हो गई थी और अब सिर्थ तीन अमेरिकन्स यहां पर बच्छे थे जेमस और दोईना की शादी इस बीच अच्छे चल रही थी और उनसके दो बच्चे थे तियोडोर और जेमस यह दोनों आज भी आ रहते और अपने पिता की तरह वहाँ की प्रोपेगंडा फिल्म में अमेरिकन विलिन्स का रूल करते हैं जेमस ने एक बार बीबीसी के इंटर्वीव में भी कहा था कि उसे नॉर्थ कोरिया की जिंदगी बहुत अच्छी लगती और अगर वो अमेरिका में रहता तो वो शायद अपने बच्चों को इतनी अच्छी जिंदगी नहीं दे पाता इन अमेरिकन के साथ ये भी प्रॉब्लम थी कि इन लोगों ने नॉर्थ कोरिया आने के बाद बाहर की दुनिया नहीं देखी थी इसलिए न मालूमी नहीं था कि ये दुनिया कितनी ज़्यादा प्रोग्रेस कर चुकी है टेक्नोलजी और ससाइटी बहुत आगे बढ़ चुकी है साथ ये ने तो ये भी नहीं मालूम था कि इनसान चान पर महुच गया है लेकिन अमेरिकन्स विदेशी टीवी चैनल्स को इंटरव्यू देते रहते थे जिस वज़े से हमें इनकी जिन्दगी के बारे में पता चलता रहता जेम्स की जब पहली पतनी की मौत होई तो उसी रेस्ट्रॉम में वो अपनी अगली बीवी से भी मिला अब ये कहना मुश्किल है कि इन सभी लोगों को पता था या नहीं कि ये औरतें किटनेपड है या नहीं क्योंकि ऐसा लगता है कि एक ओपन सीक्रिट तो राई होगा इस बीच में 1998 में चैरी वेन पैरिश की भी मौत हो गई थी और अब नौथ कोरिया में सिर्फ दो अमेरिकन्स बचे थे जेम्स और चाल्स जेंकिन्स जहां जेम्स को नौथ कोरियन लाइफ पसंद थी वहीं जेंकिन्स को हमेशा से वहाँ पर एक प्रिजनर जैसी फिलिंग आती थी उसे वापस अमेरिका जाना था 1980 में जेंकिन्स ने भी 40 साल की उमर में 21 साल की जैपनीज लड़की से शादी कर ली थी ये लड़की हिटोमी सागा थी और आप समझे गए होंगे कि इससे भी किडनाप किया गया था लेकिन जेंकिन्स और हिटोमी दोनों को ही नौथ कोरिया में रहना पसंद नहीं था 2002 में हिटोनी ने नौथ कोरियन गवर्मेंट से रिक्वस्ट की कि कुछ दिनों के लिए जपान भेज़ दिया जाए उसे और क्योंकि जैंकिन्स की नौथ कोरिया में बहुत इज़त थी इसलिए हिटोमी को भी जाने दिया गया लेकिन वहाँ जाकर उसे कुछ दिनों में वापस भी आना था लेकिन वो कभी वापस नहीं आई 2004 में जैपनीज गवर्मेंट ने डिपलोमाटिक चैनल्स को यूज किया और जैंकिन्स को भी वो जपान लाने में खामयाब रहे चार्ल्स जैंकिन्स ने जैपान आकर अपनी आटो बायगरफी तु टेल दे टुट लिखी और इसमें भी उन्होंने अपनी और बाकी अमेरिकन्स की जिंदगी के बारे में वहाँ पर कई खुलासे किये इसमें नौर्थ कोरिया के बारे में बहुत सी निगेटिव बाते थी लेकिन जब भी जैंस से कोई फॉरेंट जैंकिन्स को जूटा ही बताते थे जबकि जैंस की कहना था कि जैंस पूरी तरह से नौर्थ कोरिया के प्रोपेगेंड़ना है फसा हुआ है और वहाँ की सरकारों से यूस कर रही है फैर जैंस ड्रेसनॉट की मौँ दोजार सोला में चौदतर साल के उम्र में हो गई थी और जैसा कि हमने पहले बताया कि जैंस की फैमिली अभी भी नौर्थ कोरिया में ही रहती है चार्ल्स जैंकिन्स की बात करें तो 2008 में उसे जैंकिन्स सिटिजन्स इप दे दी गई थी और 2017 में जैंकिन्स की भी मौत हो गई इस स्टोरी को सुनने के बाद बहुत से लोग आज भी डिबेट करते हैं कि क्या जैंस का फैसला घलत था जो जिन्दगी उसे कभी अमेरिका में नहीं मिली अगर उसे बहतर जिन्दगी पर नौर्थ कोरिया में जी रहा था तो क्या उसके लिए अच्छी बात नहीं थी हमें क्यों उसे एक विलन की तरह देखना है वह एक कुछ लोग के कहते हैं कि क्योंकि जैंस जिन्दगी वाँ जी रहा था वो नौर्थ कोरिया के सिटिजन्स पर जुल्म करने वाली सरकार उसे प्रवाइट कर रही थी इसलिए जेम्स को एक पॉजिटिव लाइट में पेंट नहीं किया जा सकता है आपको क्या लगता है क्या जेम्स का नौर्थ कोरिया के सरकार के साथ देना खलत था या सही